आज के इस video में मैं आपको MI A3 Mein app hide setting के बारे में बताने वाला हूँ। बेसिकली app hide setting जो है वो एक ऐसा setting है जिससे आप किसी भी ऐप को हाइड करके रख सकते हैं जो कि आपके ऐप गैलरी में शो नहीं करेगा। लेकिन मैं आपको इस video में पहले ही क्लियर कर देता हूँ कि ये जो app hide setting है ये आपके फ़ोन में जो प्री इंस्टॉल ऐप आता है, जो आपके फ़ोन में पहले से इंस्टॉल ऐप आता है, सिर्फ उसी के ऊपर लागू होगा। बाकी कोई भी ऐप अगर आप इंस्टॉल करेंगे प्ले स्टोर से, उस ऐप उस ऐप पे ये जो app hide setting है वो लागू नहीं होगा। इसके लिए आपको कोई भी एक्स्ट्रा कोई ऐप नहीं डाउनलोड करना है। ये जो setting है आपके फ़ोन में इनबिल्ट आता है, सिर्फ आपको जानना पड़ेगा कि आप अपने ऐप्स को कहाँ से हाइड कर सकते हैं और आप कौन-कौन से ऐप्स को हाइड कर सकते हैं, आपको ये भी जानना पड़ेगा, क्योंकि हर एक ऐप्स इस app hide setting से आप हाइड नहीं कर पाएंगे। सिर्फ कुछ ही ऐप्स को आप हाइड कर पाएंगे, वो भी आपके फ़ोन में प्री इंस्टॉल्ड आते हैं, वही ऐप्स को आप जो है वो हाइड कर पाएंगे। कुछ ऐसे ऐप्स भी होते हैं जो कि हमारे फ़ोन में प्री इंस्टॉल तो आते हैं, लेकिन हम उन ऐप्स को अनइंस्टॉल भी कर पाते हैं। तो ऐसे में जिन जिन ऐप्स को हम अपने फ़ोन से अनइंस्टॉल कर पाएंगे उन ऐप्स को तो हम कभी भी हाइड कर ही नहीं सकते। उसके लिए कोई एक अलग प्रोसेस आता है। अगर आपको चाहिए तो आप नीचे comment कर सकते हैं, मैं उसके लिए एक अलग video बना के आपको बता दूंगा कि आपको कौन से प्रोसेस से उस ऐप को हाइड कर सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल इस video में मैं जो प्रोसेस आपको बताने वाला हूँ बहुत ही सिंपल प्रोसेस है और उससे आप सिर्फ प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स को भी ऐप्स को ही हाइड कर पाएंगे, बाकी कोई भी ऐप्स को आप उस टेक्निक से हाइड नहीं कर पाएंगे। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं और दिखाते हैं कौन सा है वो टेक्निक जिससे हम अपने फ़ोन में प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स को हाइड कर पाते हैं। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम अपने फ़ोन में setting में चले जाते हैं। जैसे ही हम अपने फ़ोन में setting में चले जाएंगे, सबसे नीचे अबाउट फ़ोन में देख सकते हैं मेरा ये है MI A3 device. तो अभी हम सबसे ऊपर आएंगे। ऊपर आने के बाद यहाँ पे हमें ऐप्स एंड नोटिफिकेशन नाम का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। जैसे ही हम ऐप्स एंड नोटिफिकेशन नाम के ऑप्शन पर टैप करेंगे, यहाँ पे थोड़ा लोड होने के बाद ऊपर हमें बहुत सारा ऐप्स देखने को मिल जाएगा। तो अभी हम यहाँ पे ऊपर सी ऑल ऐप्स पे टैप करेंगे। जैसे ही हम यहाँ पे सी ऑल ऐप्स पे टैप करेंगे, यहाँ पे हमें बहुत सारा ऐप दिखाने लग जाएगा। तो ऐसे में हमें कुछ चुनिंदा ऐप्स हम यहाँ पे जो है उन्हें हाइड कर सकते हैं, जैसे कि हम गूगल क्रोम को हाइड कर सकते हैं, प्ले स्टोर को हाइड कर सकते हैं। तो बेसिकली मैं यहाँ पे आपको गूगल क्रोम और प्ले स्टोर को ही हाइड करके दिखाऊंगा। बाकी, बाकी ऐप्स को आप खुद ट्राई कर लीजिए कौन कौन सा ऐप आपके फ़ोन में हाइड होता है, कौन सा नहीं होता है। तो ऐसे में मैं सिर्फ गूगल क्रोम को अभी यहाँ पे हाइड करके दिखाता हूँ। तो मैं जैसे ही डिसेबल बटन पे टैप करूँगा, यहाँ पे कुछ ऐसा एक ऑप्शन आएगा, यहाँ पे देखने को मिल जाएगा डिसेबल ऐप। जैसे ही मैं डिसेबल ऐप करूँगा तो फिर देख सकते हैं डिसेबल ऑप्शन जो है वो हट गया है और अभी यहाँ पे इनेबल ऑप्शन दिखा रहा है। तो मैं यहाँ पे क्रोम को भी हाइड कर लेता हूँ और अभी मैं नीचे जाके प्ले स्टोर को भी हाइड कर लेता हूँ। तो प्ले स्टोर को भी डिसेबल ऑप्शन पे टैप करता हूँ, डिसेबल ऐप करता हूँ। जैसे ही मैं करूँगा तो फिर मेरा प्ले स्टोर भी जो है वो डिसेबल हो जाएगा। तो जैसे ही मैं प्ले स्टोर और गूगल क्रोम को डिसेबल करता हूँ, फिर मैं होम में वापस आता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे बीच में मेरा जो है प्ले स्टोर था जो कि अभी नहीं है, जो कि अभी गायब हो गया है। तो अभी यहाँ पे मैं ऐप लिस्ट पे जब जाऊँगा तो आप मेरा सभी ऐप्स को एक बार ठीक से ध्यान से देख लीजिए। आप चाहे तो पॉज कर करके भी देख सकते हैं। तो मैं दिखा देता हूँ, मैंने सब ऐप्स को दिखा दिया। देख सकते हैं यहाँ पे प्ले स्टोर और गूगल क्रोम कहीं भी नहीं है। मैं सर्च करके भी दिखा देता हूँ आपको। यहाँ पे देखिए प्ले म्यूज़िक है लेकिन यहाँ पे प्ले स्टोर नहीं है। और क्रोम की बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र भी नहीं है। तो ऐसे में आप में से बहुत से लोग ऐसा कह सकते हैं कि ये तो app hide नहीं है, ये तो ऐप डिसेबल है। तो हाँ बिल्कुल ये ऐप डिसेबल है, लेकिन ये ऐप जो है ये मेरा ऐप गैलरी पे शो नहीं कर रहा है, तो आप इसे हाइड भी मान सकते हैं। तो ऐसे में जो भी आपके फ़ोन में प्री इंस्टॉल्ड ऐप है उसे डिसेबल करके आप ऐप्स को हाइड करके रख सकते हैं और बाकी जो भी ऐप्स को आप इंस्टॉल करते हैं उन्हें आपको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा, नहीं तो वो हाइड नहीं होगा। और अगर आपको उन ऐप्स को भी हाइड करके रखना है तो उसके लिए नीचे comment करना है, नीचे comment कीजिए, ज़्यादा comment आया तो मैं उसके लिए एक अलग video बना के बता दूंगा। तो हाँ यार आज के लिए बस इतना ही। अगर video अच्छा लगा हो video को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल वाले नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाकर पे क्लिक कीजिए, नहीं तो आपको पता नहीं चलेगा मैंने कोई नया video डाला भी है।